इसराइल हमास यूद से जड़ी हुई बड़ी जानकारी आपको देदे पश्चिम एशिया में अमेरिका की बड़ी कारवाई देखने कुमली है पश्चिम एशिया में और जवान तैनात अमेरिका करेगा अमेरिका ने एर डिफेंस सिस्टम भी तैनात किया है मिसाइल ए डिफेंस सिस्टम भी भीजने की तैयारी है एरान के बढ़ते दखल के बास से ये कदम उछाया गया है तो इसराइल हमास से जड़ी हुई बड़ी जौनकारी मिसाइल ए डिफेंस सिस्टम भी भीजने की तैयारी की जौनकारी है इसराइल हमास युद्ध से जुड़ी हुई ये बड़ी खबर सामने आ रही है पश्रिम एशिया में अमेरिका की ये बड़ी कारवाई और देखे लगता जो तस्वीरे सामने आ रही है उसमें ये देखने को मिल रहा है कि अब जो युद्ध दिर पर दिर बढ़ता ही दिख तो देखे दुनिया उस वक्त हैरान रहे गई जब हमास ने अमेरिका के दो बंदगों को रिहा कर दिया हमास ने तो ये कहा कि वो इंसानियत के नाते इन दो बंदगों को रिहा कर रहा है लेकिन ये सही नहीं है दरसल हमास ने एक साजिश रची है और इस साजिश में एक कि जन्याहों के साथ डबल गेम कर दिया है। जब बंधकों की रिहाई और राहत समगरे घासा के अंदर भेजे चाने को लेकर कोई सीक्रेट डील होई है। जिसके जवाब से बड़ा कूटनेते गेम डीकोट होने वाला है। पिछले 15 दिनों से इसरेल पूरे घासा पर ताबर तोड बंबारी कर रहा है। ये जानते हुए भी कि घासा के अंदर इसरेल के 200 से ज़ादा नागरिक कैदी है। और उनकी जान को खत्रा हो सकता है। कैदियों में बहुत सारे छोटे वच्चे भी हैं। ये जानकारी भी इसरेल को है। और बिलकुल ठीक ऐसा ही इस बार भी हुआ। इसरेल के प्रधान मंत्री बेनमिन नेतन याहु ने साथ अक्टूबर को ही यानि हमास के अटैक के दिन ही ये ऐलान कर दिया था। कि इसरेल अब युद में है। उन्होंने कहा था कि वी आर इन वार। अबसे आज तक कभी भी बेनमिन नेतन याहु ने बंधकों को लेकर अपनी कमजोरी नहीं दिखाई। ये ज़रूर कहा कि अमेरिका और इसरेल साथ मिलकर बंधकों की रहाई की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन अमेरिका ने शाय बेनमिन नेतनियाहू के सक्त रवये के बावजूद हमास के आतंकवादियों के साथ सीक्रेट डील के तहट अपने बंदकों को रिहा करवाने पर काम शुरू कर दिया है। इस तरह की उमीद हमास की तरफ से की जा सकती है क्योंकि इसराइल और दूसरे देशों का रुख बहुत कड़ा है हमास के खिला। मतलब साथ है कि आतंकवादि सुरंगों के अंदर भूख से बिलबिला रहे हैं और इसलिए सीक्रेट डील के जरीए एक तरफ गाजा के अंदर राहत सामगरी को आने देना चाहते हैं और दूसरी तरफ अमेरिका के दो बंदकों को रिहा भी कर दिया गया है। ऐसा लगता है कि इस सीक्रेट डील में एक एहम किरदार कतर के अमीर भी हैं। दरसल अमेरिका के दो बंदकों की रिहाई के बाद कतर के विदेश मंत्राले के प्रवक्ता की तरफ से ये बयान आया है कि आज रात अमेरिका के बंदकों की रिहाई सभी पक्षों के साथ कई दिनों तक लगातार बातशीत के बाद हुई है। प्रवक्ता का कहना है कि इस्रेयल और हमास के साथ कतर की बाच्चीत इस उम्मीद में जारी रहेगी कि वो सभी देशों के बंधकों को रिहा कर देंगा। आज भी हमास के आतंकियों का ही है और ये कोई नई बात भी नहीं है। आतार इस्रेयल पर ये दबाव बनाया जा रहा था कि वो रफा क्रॉसिंग को खोल दे और राहत समग्रियों को घाजा के अंदर जाने थे। लेकिन इस्रेयल इसके लिए तैयार नहीं था और उसने दो बार रफा क्रॉसिंग पर एयर स्ट्राइक भी की थी। यहीं नहीं एजिप्ट के राश्रपति अलसीसी भी बयान दे चुके थे कि अगर घाजा के अंदर राहत समग्रियों नहीं जा पा रही है तो इसकी एक और वज़ा इस्रेयल की जिद है। इस्रेयल के अंदर उन परिवारों में पहले से काफी गुच्सा था जिनके सदस्यों को घाजा के अंदर हमास ने किट्नैप किया हुआ है। इन पीडित परिवारों ने पिछले हफ्ते एक प्रेस कॉंफरेंस करके कहा था कि घाजा के अंदर राहत समग्रियों तब तक नहीं जानी चाहिए जब तक कि एस्रेयल के सभी 200 से जादा बंदकों को रिहा नहीं कर दिया जाए। इस मांग पर नेतन्याहु की तरफ से कोई बयान नहीं आया था क्योंकि शायद अमेरिका और कुछ साथी देशों का दबाओ इस्रेयल पर था कि रफा क्रॉसिंग को खोला जाए। इसकी चर्चा हम आगे करेंगे लेकिन पहले नेतन्याहु के अंदर एक सर्वे हुआ है और इस सर्वे का दावा है कि इस्रेयल के 21 प्रतिशत लोग घाजा में हमला करने के विरोध में हैं लेकिन 65 प्रतिशत लोग हमास पर हमले का समर्थन कर रहे हैं। गाजा में 51 प्रतिशत लोग नहीं चाहते कि हिजबुला के साथ जंग हो और 60 प्रतिशत लोग चाहते हैं कि हिजबुला के साथ भी जंग हो जाए। लेकिन सबसे बड़े मुश्किल नेतनियाहू के लिए ये हुई है कि सर्वे के मुताबिक अगर आज इसरैल में चुनाओ हो जाएं तो नेतनियाहू की पार्टी को करीब 20 सीतों का नुकसान होगा। अब जाहिर से बात है कि बंधों को रिहा किये बिना ही इतनी भारी मात्रा में गाजा के अंदर राहत सामगरी भेजे जाने से नेतनियाहू की लोक्रियता इसरैल के अंदर और गिरने वाली है। लेकिन नेतनियाहू इसलिए मजबूर हैं कि वो कई फ्रंट पर जंग लड़ रहे हैं और अमेरिका का साथ और अमेरिका के हथियार उन्हें किसी भी कीमत पर चाहिए। जोशिश आतंकियों के द्वारा की जाने वाली है। पहले बेहत चालांकी से हमास से दील के तहट अमेरिका के दो नागरिकों को रिहा करवाया। और फिर अमेरिका के अंदर राजनेतिक लाप लेने के लिए दोनों बंधकों से मुलाकात भी किये। और स्वागत भी किया है। ये दोनों अमेरिकी बंधक साथ अक्टूबर को इस्रैल के किबुट्स में थे। जहां पर आतंकियों ने सबसे जादा हिंसा की थी। यहीं पर नतालिया अपनी दादी का बौध्दे सेलिब्रेट करने गई थी। लेकिन आतंकियों के कबजे में चली गए। नेतन्याहू को तो काफी दगणा जड़का लग गया है क्योंकि 15 दिनों से जो आतंकी सुरंगों के अंदर भूग से बेलबेला रहे थे। उनके पास अब राहत सामाकरी पर कबजे का विकल्प मौझूद है। लेकिन बंधकों के परिवार में खुशी है। खास तोर पर नतालिया के भाई अपने बैहन के रहाई से उच्छा में है। ब्रिटेन और फ्राम्स के नाकरिक भी हमास की कैद में हैं। जाहिर सी बात है कि जिस तरह घाजा में मारी जा रहे हैं आम लोगों का एक दर्द है। चीक उसी तरह से घाजा के अंदर हमास में मौझूद छोटी बच्चों के माता पिता का भी दर्द बहुत बढ़ा है। और रहाई के इस मौके पर ये दर्द चलका है। कुल मिलाकर इसरेल और हमास के इस जंग में एक ग्रेट गेम चल रहा है। जिसका खामियाजा नेतनियाहू को भुगतना पड़ रहा है। नेतनियाहू जैसा सक्त जान जिसने अपने भाई को जंग में खोया है। वो कभी भी इतनी आसानी से रफा क्रॉसिंग खोलने का फैसलान नहीं ले सकता था। लेकिन शायद अमेरिका का डबाओ उनकी स्ट्रेड़जी पर ज्यादा भारी बढ़ा है। तो इसराइल हमास युद की तबाही दुनिया को जड़ा रही है। गाजा वारूदी कब्रस्तान में बदल चुका है लेकिन हमास सरेंडर को तयार नहीं। क्योंकि हमास के साथ हर गुजरते दिन एक नया आतंकी संगठन जुड़ता जा रहा है। लिबनान के हिजबुला के बाद यमन के हुथी लड़ाकों ने इसराइल पर हमला बोल दिया है। इसराइल पर ड्रोन से मिसाइल दागने वाले हुथी लड़ाके अमेरिका से भी सीधे टकर ले चुके हैं। देखे रिपोर्ट पंद्रा दिनों से इसराइल ने गाजा के अंदर पांच हजार से ज़ादा एर रेट करके गाजा को गबिस्तान में बदल दिया है। लेकिन अब अचानक कुछ ऐसा हो गया है जिसकी कल्पना नेतन याहू ने नहीं की थी। इसराइल के सामने सफल शासक माने जाने वाले गोल्ड मान्यार को भी ऐसी अभूत पुरो परिस्तितियां नहीं जेलनी पड़ी थी। सिक्स देव वार में गोल्डा मायर ने आठ अरब देशों से अकेले जंग लड़ी थी। लेकिन इसमें यमन शामिल नहीं था। हलाकि अब वो जंग होने जा रही है। उसमें यमन भी कूट पड़ा है। यमन के हूथी वित्रोहों ने दो मिसाइले लॉंच करके अपनी ताखत दिखा दी है। लेकिन अब इसरेल ने भी इन हूथियों को जड़ से मिटा देने का ऐलान किया है। क्योंकि ये तै हो चुका है कि हूथी वित्रोहों ने जो तीन मिसाइले दागी थी। उसका ठाट इसरेल था। जिसके बाद से इसरेल डिफेंस फोर्सेज ने यमन में हूथी रेबल्स के अग्डों को तबाह करने की सीथी चेतावनी दे डाली है। आई डिफ की प्रवक्तार रियर एड्मिरल डैनियल हगारी ने घाज़ा पट्टी के साथ लेबनन और यमन पर जवावी हमले की जानकारी साजा की है। गुर्वार को 19 अक्टूबर को ही अमेरिकी नौसेना की एक जहाज ने यमन से इसरेल की ओर लॉंच की गई मिसाइलों और डोनों को रोक दिया था। अमेरिका की रक्षा विभाग पेंटागर ने दावा किया था कि हूथी ने इसरेल के खिलाफ ब्रोन भी छोड़े थे। मतलब इसरेल का एक और पुराना दुश्मन जंग के मैदान में है। हमास की तरह इसरेल के इस दुश्मन को एरान ने ही खड़ा किया है। इसरेल पर हमले के साथ ही खाड़ी में मौझूद अमेरिकी सैन ने अड़ों को भी मिसाइल और ड्रोन से दहलाना शुरू कर दिया किया है। तो भारत ने फिलस्तीन को मदद भेजिया आपको बता दे कि दवाईया और खाड़े सामागरी भेजी फिलस्तीन भारत ने भेजी 6.5 टन मेडिकल साहता समागरी आपको बता दे कि भारत ने 32 टन आपदा राहत समागरी भेजी है। वायू सेना का सी वल सेवन विमान राहत समागरी लेकर के रवाना हो चुका है। तो बिमान से देखे राहत समागरी भेजी जा रहे है। भारत ने 6.5 टन मेडिकल सहायता सामागरी फिलिस्तीन को भेजी है और 32 आपदा राहत सामागरी भेजी गई है। भायू सिरा का C-17 मिमान राहत सामागरी लेकरके रवाना हुआ है। तो देखें दवाया और खार्जे समागरी फिलिस्तीन भेजी जा रही है भारत के तरफ से और भारत फिलिस्तीन की मदद कर रहा है भारत ने 32 तर आपदा रहा समागरी भेजी जा रही है